हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल काका इन्फोटेक में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे bankit के सेटलमेंट पेंडिंग के बारे में। जब आप अपने कस्टमर का कैश विड्रॉल करते हैं आधार कार्ड के माध्यम से, तो कस्टमर के अकाउंट से पैसा कट जाता है और आपके वॉलेट में आ जाता है। आप अपने वॉलेट का पैसा कैश लेने के लिए अपने बैंक में भेजते हैं और फिर बैंक जाके वापस लाते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग सेटलमेंट करते हैं तो पेंडिंग हो जाता है। उस दौरान आपको घबराना नहीं है और ना ही किसी प्रकार का आपको टेंशन लेना है, क्योंकि आपका जो सेटलमेंट का पैसा पेंडिंग होता है वो आपका पैसा फंसता नहीं है और ना ही उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। मात्र दो घंटे के अंदर आपके बैंक में पैसा चला जाता है या फिर फिर से आपके bankit वॉलेट में आ जाता है, तो दोबारा आप सेटलमेंट कर सकते हैं। अगर आपका पैसा चौबीस घंटा से ज़्यादा हो गया है, वापस नहीं मिला है, तो bankit के कस्टमर केयर के नंबर पर बात कर सकते हैं जो आपको डिस्प्ले पे दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों, अगर आपका भी सेटलमेंट पेंडिंग होता है तो कितने देर में आता है कमेंट करके जरूर बताएं। और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें।